हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं बीए के फिफ्थ सेमेस्टर की इंग्लिश कंपलसरी की बुक का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है freedom at Midnight. आइए हम फटाफट से स्टोरी को सुन लेते हैं, आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। इसके बाद हम इसके क्वेश्चन और आंसर को समझने वाले हैं। स्टोरी जो है इसमें एक बूटा सिंह है और एक जैनिब है, ठीक है। तो आपको मैं ये स्टोरी पिक्चर के माध्यम से समझाऊंगी। ये बूटा सिंह और जैनिब की लव स्टोरी है, उनकी प्यार की कहानी है। इसमें बूटा सिंह कौन है और जैनिब कौन है, पिक्चर में आप देख पाएंगे एक बूढ़ा आदमी है जिसकी सफ़ेद रंग की दाढ़ी है, उसी का नाम बस बूटा सिंह है, जो कि पचपन साल का एक किसान है। फिर आप पिक्चर में एक लड़की को भी देख पाएंगे जिसके सर पे दुपट्टा है। ये सतारह साल की लड़की है जिसका नाम है जैनिब। तो आप इन दोनों की प्यार की कहानी को इस वीडियो में समझेंगे जो कि आपके चैप्टर में है freedom at Midnight. आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको ऐसा बता देती हूँ कि ये जो लड़की है इसके पीछे एक आदमी है सरदार, ये इस लड़की को पकड़ रहा है क्योंकि जो लड़की है विभाजन के दौरान अपने परिवार से बिछुड़ गई थी, तो ये लड़की को पकड़ रहा है इसको अकेला देखकर। तो अब क्या होता है, ये भागते भागते जो है इस आदमी के पास पहुंच जाती है, इस आदमी के ऊपर ऐसे ही गिर जाती है और ये बहुत डरी हुई होती है। बूटा सिंह से मदद मांग रही थी। जैनिब जो है एक मुस्लिम लड़की थी जिसे एक सिख आदमी ने पकड़ा था जब वह अपने परिवार के साथ भागकर बिछुड़ गई थी। बूटा सिंह उसे देखता है और सोचता है ये बच्ची बहुत परेशान है, मुझे इसे बचाना होगा। उसने जैनिब की मदद की और उसे अपने साथ ले आया। इसे इसने पैसे में खरीदे। बूटा सिंह ने जैनिब को पंद्रह सौ रुपये में खरीद लिया और दोनों साथ रहने लगे। दोनों में प्यार बढ़ा, दोनों ने शादी कर ली। भारत और पाकिस्तान का जब विभाजन हो रहा था उसी टाइम पे जो है जैनिब को अगवा किया जा रहा था, वो अपने परिवार से अलग हो गई थी। विभाजन के कारण दोनों देशों की सरकारें अगवा की गई महिलाओं को वापस उनके देशों में भेजने का फैसला करती है। एक दिन बूटा सिंह के भतीजे शिकायत करते हैं और जैनिब को पाकिस्तान वापस भेजने का आदेश आता है। बूटा सिंह बहुत दुखी हो जाता है। वो कहता है मैं जैनब को जाने नहीं दूंगा, अब वो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है। लेकिन बूटा सिंह की कोशिश के बावजूद जैनब को पाकिस्तान भेज दिया जाता है। बूटा सिंह बहुत दुखी हो जाता है और पाकिस्तान जाने की कोशिश करता है, लेकिन उसे वीज़ा नहीं मिलता। तब बूटा सिंह एक अलग विचार करता है, अगर मैं मुस्लिम बन जाऊं और अपना नाम बदल लूं तो शायद मुझे जाने देंगे। लेकिन उसकी कोशिश भी सफल नहीं होती। तब वह अपने छोटे बच्चे तनवीर को लेकर चुपकर पाकिस्तान पहुंच जाता है। उसका जो है बच्चा भी हो जाता है जब वो जैनिब के साथ रहता है। तो वहाँ वह जैनब को ढूंढता है, लेकिन वह अब किसी और से डरी हुई और शादीशुदा है। बूटा सिंह बहुत दुखी होता है। वह अदालत में जाता है और जज से कहता है, बस एक बार जैनब से पूछ लो कि वह कहाँ रहना चाहती है। अदालत में जैनब से पूछा जाता है, लेकिन वो इतनी डर जाती है कि अपने ही बेटी को भी छोड़ देती है। बूटा सिंह की आंखों में आंसू आ जाता है और वह वहाँ से चुपचाप चला जाता है। फिर बहुत दुखी होकर वह एक ट्रेन के सामने कूदकर अपनी जान दे देता है। लेकिन बूटा सिंह की मौत से लोगों का दिल टूट जाता है। पाकिस्तान के लोग उसकी अंतिम यात्रा में शामिल होते हैं और उसकी कब्र की रक्षा करते हैं ताकि जैनब का परिवार उसे नुकसान न पहुंचा सके। तो आपने देखा कहानी की समरी, बहुत प्यारी सी कहानी थी। आइए अब हम इसके क्वेश्चन और आंसर को देख लेते हैं, जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और पेपर में वही पूछे जाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, how did Boota Singh happen to buy the seventeen year old Zainab? Boota Singh ने सतारह साल की लड़की ज़ैनब को कैसे खरीदा? Boota Singh was working on his field. One day when a seventeen year old girl threw herself at her feet and begged him to rescue her. Boota Singh एक दिन अपने खेतों में काम कर रहा था जब एक सतारह साल की लड़की उसके पैरों में गिर गई और उसे अपनी जान बचाने की भीख मांगने लगी। He immediately understood that she had been kidnapped by a Sikh from a passing stream of refugees. Boota Singh तुरंत समझ लिया कि यह लड़की एक सिख द्वारा अगवा की गई थी जो शरणार्थियों के एक गुजर रहे झुंड में थी। Boota Singh asked the man how much money he would take to release the girl. Boota Singh ने उस सिख आदमी से पूछा, लड़की को छोड़ने के लिए कितने पैसे लोगे? The man said fifteen hundred rupees. आदमी ने कहा पंद्रह सौ रुपये। And Boota Singh paid up the money and in this way he got the seventeen year old Zainab as his companion. Boota Singh ने तुरंत पैसे दे दिए और उस तरह से उसने ज़ैनब को अपने साथी बना लिया। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Second question, what kind of changes did she bring about in his life? तो ज़ैनब के आने से बूटा सिंह की ज़िंदगी में क्या बदलाव आए? आंसर इसका, Zainab transformed Boota Singh life completely. Zainab ने बूटा सिंह की ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल दिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया। She was a companion that he had always longed for but never had owing to his own shyness. वह एक साथी बन गई जिसे बूटा सिंह ने हमेशा चाहा था, लेकिन अपनी शर्म के कारण उसे वो कभी नहीं मिल पा रहा था। ठीक है, Zainab became the core of his existence. Zainab उसकी ज़िंदगी का केंद्र बन गई। He overwhelmed her with affection and love. Boota Singh ने उसे बहुत स्नेह और प्यार दिया। He cared for her like a father. उसने एक पिता की तरह से देखभाल किया। And would get some trinket or the or the other for her. और उसे कोई ना कोई उपहार उसके लिए लाते रहे। Zainab too was happy to be the recipient of so much love. Zainab भी इस प्यार से बहुत खुश थी। And unexpectedly she helped him in the field from morning to evening. उसने जो है खेतों में उसकी मदद की सुबह शाम से लेके सुबह से शाम तक। Gradually they developed a deep fondness for one another and decided to get married. धीरे धीरे उनके बीच एक गहरा लगाव बढ़ा और उन्होंने शादी का फैसला किया। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, थर्ड क्वेश्चन। आप जितने भी मैं आपको क्वेश्चन बता रही हूँ आप देख सकते हैं, हर एक क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। आइए देखते हैं third question. Describe Boota Singh and Zainab Sikh wedding ceremony. Boota Singh और ज़ैनब की जो सिख वेडिंग सेरेमनी है वो बतानी है, उनकी शादी के बारे में बताना है, कैसे हुई, सिख रीति रिवाज में हुई थी। आंसर है the wedding of Zainab and Boota Singh took place in the autumn season. इन दोनों की शादी पतझड़ के मौसम में हुई थी। At dawn Boota Singh arrived at his own doorstep on a beautiful horse as a befitting a Punjabi groom. Boota Singh जो है अपने ही दरवाजे पर पहुंचा खूबसूरत घोड़े पर सवार होकर एक पंजाबी दूल्हे के रूप में। Zainab looked beautiful in the traditional sari he had bought for her. Zainab जो है एक पारंपरिक ट्रेडिशनल साड़ी साड़ी में बहुत ज़्यादा ही सुंदर लग रही थी। The couple along with the other people of the village sat in front of the Guru Granth Sahib as the priest told them about the sanctity of a married life. फिर दूल्हा दुल्हन और गांव के लोग गुरु ग्रंथ साहिब के सामने बैठे, जहां पंडित जी ने उन्हें विवाह की जो है पवित्रता के बारे में बताया। Then they took four rounds around the holy book and completed the marriage ceremony. फिर उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब के चार चक्कर, जिसे लावन कहते हैं, लगाए और विवाह जो है ऐसा पूरा हुआ। ठीक है, आइए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। This question is also very important. ठीक है, अच्छे से करना। क्वेश्चन है why was Zainab separated from her husband. Zainab जो है अपने पति से अलग क्यों हो गई थी? इसका आंसर है several years after the partition of India the two countries decided to exchange those women were kidnapped during the partition. विभाजन के कई साल बाद भारत और पाकिस्तान ने फैसला किया कि जिन महिलाओं को विभाजन के दौरान अगवा किया गया था अब उनको उनके ही देश अपने आप भेज दिया जाए। There was a huge drive to locate such women and Boota Singh's nephew saw in this an opportunity to inherit his property. फिर क्या हुआ, एक बड़ा अभियान चलाया गया ताकि इन महिलाओं को ढूंढा जा सके। बूटा सिंह के भतीजे ने सोचा कि ये उनके लिए संपत्ति का मौका है, तो इसलिए जो है उन्होंने बूटा सिंह की शिकायत कर दी पुलिस वालों से।
They betrayed him to the authority. Consequently, Zainab was forcefully taken away from his house and put in a detention camp and efforts were made to locate her family in Pakistan. इसके बाद ज़ैनब को उसके घर से ज़बरदस्ती ले जाकर एक कैंप में डाल दिया गया और पाकिस्तान में उसके परिवार को ढूँढने के लिए कोशिश की गई। She was eventually forced to return to Pakistan, leaving her husband and child behind. Zainab को पाकिस्तान लौटने पर मजबूर किया गया और उसे अपने पति और बच्चों को छोड़ना पड़ा। तो ये था आंसर। आप चाहे तो इसे अपने वर्ड्स में भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गाइस, ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आ चुका है एग्जाम में, सो मेक श्योर ये क्वेश्चन करके ही जाना। क्वेश्चन है, what efforts did Boota Singh make to get his wife back? Boota Singh ने ऐसे कौन कौन से एफर्ट किए थे अपनी पत्नी को वापस लाने के लिए? आंसर है, the desperate Boota Singh made every possible effort to get his wife back. Boota Singh ने हर एक प्रयास किया अपनी पत्नी को वापस लाने के लिए। He cut his hair, उसने अपने बाल काटे एंड बिकेम अ मुस्लिम, वो मुस्लिम भी बन गया। He he renamed himself as Jamil Ahmad, उसने अपना नाम जमील अहमद रख लिया। And went to the Pakistan High Commissioner to demand the return of his wife. और पाकिस्तान गया हाई कमिश्नर के पास, उसने डिमांड की कि उसकी पत्नी को वापस कर दो, but it was of no use, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। Both India and Pakistan had decided that the woman married or not would have to return the family from which they had been forcefully separated. कोई वुमेन है जिस जो शादीशुदा है या नहीं है, उन जो है अथॉरिटी ने फैसला किया था कि उनको जो है वापस उनकी फैमिली के पास भेज दिया जाएगा। Boota Singh visited Zainab for six months in the detention camp in Delhi. Boota Singh जो है ज़ैनब के पास जाता है छः महीने के लिए कैंप में दिल्ली में। Eventually Zainab family had been located and she was sent to Pakistan. लेकिन इवेंचुअली जो है ज़ैनब की फैमिली सबको पाकिस्तान में ही भेज दिया गया था। Boota Singh applied for a visa to go to Pakistan. Boota Singh ने वीज़ा भी अप्लाई किया था which was denied to him, लेकिन उसको मना कर दिया था। When else failed he went there as an illegal immigrant. जब हर एक चीज़ में वो फेल हो गया, वो जो है इलीगल इमिग्रेंट करना चाह रहा था। There he begged Zainab family to give her back to him. उसने जो है भीख मांगी ज़ैनब की फैमिली से कि उसको वापस कर दे। However Zainab was also married off to her cousin the moment she reached Pakistan. तो जैसे ही बूटा सिंह पाकिस्तान पहुंचा था, ज़ैनब ने भी जो है अपने एक कज़न से शादी कर ली थी। Boota Singh was very brutally beaten. Boota Singh को बहुत तरह बुरी तरह से मारा।
अब बाय ज़ैनिफ्स रिलेटिव ज़ैनिफ्स के रिश्तेदारों ने and handed over to the police as an illegal immigrant और पुलिस के हवाले इसको कर दिया। Therefore Boota Singh made every possible efforts to get his family back together but all his efforts were in a vain. तो बूटा सिंह ने हर एक प्रयास किया कि उसकी वाइफ, उसकी फैमिली उसके पास वापस आ जाए, लेकिन हर एक जो है एफर्ट है वो बेकार गई। तो ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was Boota Singh's last wish? Boota Singh की आखिरी इच्छा क्या थी? Boota Singh wish to be buried in his Zenith village. Boota Singh की आखिरी इच्छा थी कि उसे जो है ज़ैनिफ के गांव में दफनाया दफनाया जाए। His last letter before he suicide contain the following words. उसकी आत्महत्या से पहले लिखे गए आखिरी जो पत्र थे उसमें लिखा था, my dear ज़ैनिब, मेरा मेरी प्रिय ज़ैनिब, you listen to the voice of the multitude but that voice is never sincere. तुमने भीड़ की आवाज़ सुनी लेकिन वह आवाज़ कभी सच्ची नहीं होती। Still my last wish is to be with you. मेरी आखिरी इच्छा फिर भी ये है कि तुम्हारे साथ रहूं। Please bury me in your village and come from time to time to put a flower on my grave. कृपया मुझे तुम्हारे गांव में ही दफनाएं और समय समय पर मेरी कब्र पर एक फूल रख दें। तो ये था आपने देखा लास्ट क्वेश्चन। में मैं आपको दो टिप्स देना चाहती हूँ जिससे आप इंग्लिश का पेपर ईज़िली क्रैक कर सकते हैं। पहला, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ज़रूर चेक करें कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं जो कि मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। दूसरा, अगर आपको लगता है आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है, आप नहीं बना पाते हैं सेंटेंस, या आपको लगता है आपकी इंग्लिश ठीक ठाक है, तो आपके पास एक ट्रिक है। आप थोड़ी से कुछ जो क्वेश्चन और आंसर जो प्रीवियस ईयर में आए हैं उसे याद करके जाएं। जैसे ही आप एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं आपको आंसर शीट मिलता है, पेंसिल की हेल्प से फटाफट से पीछे आंसर शीट के आपको जितनी भी चीज़ें आपको याद है वो सारी चीज़ें लिख लेनी है, ठीक है। फिर ऐसा होता है कि जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलता है तो आप ईज़िली अपने आंसर को अटेम्प्ट कर पाएँ और आप सोच कर भी अपने शब्दों में भी जो है आंसर को लिख सकते हैं। और पीछे से देख के तो आप लिखेंगे ही, क्योंकि आपने पहले ही एंटर करते ही हॉल में आंसर शीट पे आपने आंसर्स को जो आपने याद किए थे वो लिख लिया था। तो इससे आप अपने आंसर्स को बेटर लिख सकते हैं और लास्ट में इरेज भी करना है जो आपने पेंसिल से लिखा होता है। सो thank you guys इस वीडियो को देखने के लिए। नेक्स्ट जो हम पोएम करने वाले हैं नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन, आप उसको भी ज़रूर देखें। Thank you, bye.